Hi friends, welcome to my channel. आज मैं kurkure bhindi aloo gundi bhoja recipe बताऊंगी। मैंने हाफ किलो bhindi लिया है। इस bhindi में नमक पानी डालकर अच्छा से मिक्स करके आधा घंटे के लिए रख लिया है। आधे घंटे के बाद अच्छी तरह से रगड़ कर धोना है। उस पानी को फेंक देना है। फिर नॉर्मल पानी में धोना है। फिर bhindi को एक स्ट्रेनर में डालकर सुखा देना है। bhindi धोते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है, मुंडी पहले मत काटिए, धोने के बाद सुखा लीजिए फिर काटिए, क्योंकि bhindi में लसलसा पदार्थ है, चिपचिपा लगती है। फल, साग, सब्जियों को नमक वाले पानी से धोने पर अधिकांश कीटनाशक अवशेष हटाने में मदद मिलती है। छिलकों पर मौजूद गंदगी साफ हो जाती है। bhindi खाने के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि कैंसर को दूर भगाता है, दिल को स्वस्थ रखता है, डायबिटीज़ के लिए भी बहुत फायदेमंद है और भी ऐसे बहुत फायदे हैं bhindi में। मैंने यहाँ एक aloo लिया, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। bhindi aloo को पतला पतला काट लीजिए, जैसे इसमें दिखाया है। कटे हुए सब्जी को एक बर्तन में लेना है। चावल आटा थ्री टेबलस्पून, तिल दो टेबलस्पून, लाल मिर्च नमक अपना टेस्ट के हिसाब से डालना है। एक दो टेबलस्पून पानी डालकर अच्छा से मिक्स करना है। गैस पे तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। गर्म होने के बाद दो टीस्पून ऑयल डालना है। सारे bhindi एक साथ ना डाले, दो भाग में डाले। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इससे bhindi kurkure बनेगी। bhindi तवा पे डालने के बाद दो स्पून तेल डालना है। तेल डालने के बाद सारे सब्जी को अच्छे से ऊपर नीचे करके मिक्स करना है ताकि सारे सब्जी में तेल लगे। बिल्कुल पानी नहीं डालना है। उसके बाद ढक देना है। मेरे पास कांच का ढक्कन है, आपके पास जो भी ढक्कन हो उससे ढक सकते हो। धीमी आंच में पाँच मिनट पकाना है। पाँच मिनट के बाद ढक्कन निकाल के फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करना है। फिर चेक करना है कि aloo bhindi पक गया कि नहीं। नहीं पका हो तो फिर से एक बार तेल डाल के ढक देना है। पक गया हो तो ढक्कन निकाल कर दो स्पून तेल डाल के फिर धीमी आंच में crispy होने तक पकाना है। जल्दबाज में तेज आंच में नहीं पकाना है, इससे हमारा bhindi पूरा खराब हो जाएगा। बोलते हैं ना, जल्दबाज में सारा काम बिगड़ जाता है। जिस दिन pyaaj नहीं खाना है उस दिन ये सब्जी बना के खा सकते हैं। ये बहुत kurkure रहेगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। बीच बीच में उलट पलट करते रहना है, ये बहुत जल्दी बन जाएगा।
अभी देखिए कितना सुंदर सा कलर आ गया। अभी समझो आपका भिंडी kurkure सब्जी बन गया है। गरम गरम परोसिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.